नमस्कार मैं में मेगाजादो आज हम सरोनाम और उसके प्रकारों के बारे में जानकारी लेंगे पेले हम देखेंगे कि सरोनाम किसे कहते हैं संग्या की जगह प्रयोग में आने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं उदारनार्थ सीता ने अपनी मा को पत्र लिखा कि उसे अपने खर्च के लिए कुछ रुपए चाहिए इस वाक्य में सीता की जगह अपनी उसे और अपने शब्दों का प्रयोग किया गया है और ये सभी सर्वनाम है जिसके कारण वाक्य का अटपटापन दूर होता हुआ हमें दिखाई देता है सर्वनाम के चह प्रकार है पहला पुरुषवाचक सर्वनाम दूसरा निश्चेवाचक सर्वनाम तीसरा अनिश्चेवाचक सर्वनाम चवथा संबंदवाचक सरोनाम, पाचवा प्रश्णवाचक सरोनाम और छटा निजवाचक सरोनाम पुरुषवाचक सरोनाम जो शब्द बोलने वाले, सुनने वाले और जिसके विशय में बात की जाए ऐसे शब्दों को पुरुषवाचक सरोनाम कहा जाता है उदारनार्थ अध्यापिका ने कहा मैं आज तुम्हें व्यकरन पढ़ाऊंगी तुम सब किताबे निकालो वे जो बाहर गूम रहे हैं उन्हें भी बुला लाओ इसमें मैं तुमें तुम वें उन्हें ये सभी पुरुश्वाचक सरोनाम के उदारन हैं इसमें बोलने वाला, सुनने वाला और तीसरे व्यक्ति का भी समाविश होता हुआ हमें दिखाई देता है पुरुश्वाचक सरोनाम के तीन प्रकार हैं उसमें पहला उत्तम पुरुश्वाचक सरोनाम जिसे हम बोलने वाला भी कहते हैं और उसके लिए मैं, मैंने, मुझे, ह हम, हमें, हमने आदी सरोनाम का प्रयोग किया जाता है। दूसरा है मद्यम पुरुषवाचक सरोनाम जिसमें सुनने वाला आता है। उसके लिए तू, तुम, तुमसे, तुमें, तुझे, आप इत्यादी सरोनाम का प्रयोग किया जाता है। और तीसरा है अन्य पुरुष वाचक सरोना, इसमें अन्य व्यक्ति के लिए वह, वे, उसे, उने, उनोंने, उनको, वे, आधी सरोनाम का इस्तमाल किया जाता है। उदरनार्थ मैंने तुमें कल ही बता दिया था कि वे लोग आज नहीं आएंगे। इसमें मैंने उत्तम पुरुष है याने बोलने वाला व्यक्ति है, तुमें मध्यम पुरुष याने सुनने वाला व्यक्ति है और तीसरा वे लोग याने जिनके बारे में बात की जा रही है याने अन्य पुरुष समावेश होता हुआ दिखाई देता है। तो ये सभी पुरुष वाचक सरोनाम के उधारन है. निश्चे वाचक सरोनाम जिस शब्द से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु या स्थान का बोध होता है उसे निश्चे वाचक सरोनाम कहते हैं. निश्चे वाचक सरोनाम को संकेत वाचक सरोनाम भी कहा जाता है उदारनार यह कमला है और दूसरा उदारन वह कमला की सहली बीना है इस वाक्य में यह और वह शब्दों का प्रयोक कमला और बीना की ओर संकेत करने के लिए किया गया है इसलिए ये संकेत वाचक या निश्चे वाचक सरोनाम के उधारन दिखाई देते हैं अनिश्चे वाचक सरोनाम जिस सरोनाम से किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध न हो उसे अनिश्चे वाचक सरोनाम केते हैं उदारनार्थ आपसे मिलने कोई आया है और दूसरा उदारन पानी में कुछ गिरा है इन उदारनों में कोई कुछ शब्द आदी और निश्चेवाचक सरोनाम के है क्योंकि इनसे किसी निश्चित प्रानी या पदार्थ का पता नहीं चलता कौन मिलने आया है या क्या गिरा हुआ है इसके बारे में निश्चेपूर्वक कुछ नहीं कहा जा सकता कोई कुछ किनी आदी शब्द और निश्चेवाचक सरोनाम के उदारन है संबंद वाचक सरोनाम जिस सरोनाम शब्द से वाक्य में आये किसी दूसरे सरोनाम से उसका संबंद स्पष्ट करता है उन्हें संबंद वाचक सरोनाम कहते हैं जैसा करोगे वैसा बरोगे दूसरा जो जीतेगा उसे इनाम मिलेगा इन उदारनों में जैसा, वैसा, जो, उसे ये संबंद वाचक सरोनाम के उदारन है प्रश्न वाचक सरोनाम जिस सरोनाम शब्द का प्रयोग प्रश्न पूछने के लिए अथ्वा कुछ जानने के लिए किया जाता है उसे प्रश्न वाचक सरोनाम कहते हैं उदारनार्थ अंदर कौन है और दूसरा उदारन मा क्या कर रही है इन वाक्यों में कौन और क्या ये प्रश्ण वाचक सरोनाम है और इसमें वाक्य के अंतमें प्रश्ण चिन्न भी लगाया जाता है निजवाचक सरोनाम जो सरोनाम शब्द अपने पन या निजत्वका बोथ कराते हैं उन्हें निजवाचक सरोनाम कहते हैं उदारनार मैं अपना कांग खुद करता हूँ दूसरा उदारन हमें अपने आप पर मरोसा करना चाहिए निजवाचक सरोनाम का प्रयोग वक्य के करता के साथ अपनापन बतलाने के लिए किया जाता है तो इन उधारनों में खुद और आप ये दोनों शब्द निजवाचक सरोनाम के उधारन है तो आज हमने सरोनाम और उसके चप प्रकारों के बारे में जानकारी ली है धन्यवाद